नमस्कार स्वागत आपका भी एच वर्ड में मैं हूं कुंदर कुमार और आप हमारे साथ जूर चुके हैं डेली करेंट अपेर्स बुलेटीन में दोस्तों आज है 11 नौमबर और 11 नौमबर के 10 मत्रपुल प्रश्ण और उसके उत्तर के व्याठ्षा के साथ हम आपके साथ उ सुल्र, सुल्र, यहिए सुनाया गया है 9 नौमबर को 9 नौमबर को सुनाया गया है इसके बारे आपको बता दे की यह चो मसला है तकरीबं 18050 प्रवाब निश्वी से ही कानून नयाले में चल ला था लेकिन अगर एतिहासिक द्रिष्टिकों से देखा जा तो यह मामला काफी पुराना था तो इस पर सुप्रीम कोट ने अपना एतिहासिक फैसला सुनाया है इससे पहले मोहिय खाया को दूसरा भाग मिला था सिया बखब और तीसरा भाग को मिला था लेकिन इस फैसले को किसी ने नहीं पाड़ा सुप्रीम कोट पे चुनाया थी इस पर लगातार बहस चलती रही और अतन्तता 9 नवंबर को इस पर एतिहासिक फैसला सुनाया गया पांच जजों की खंड पीठ ने इस पर अपना एतिहासिक फैसला सुनाया तो वो पांच जजों में कौन कोई जद सामित थे तो उसका नाह हम आपको बता देते हैं उसके सबसे पहला नाम है चीप जस्टिस ओफ इंडिया रंजन गोगोई और दूसरा नाम है जस्टिस एस ए बोबडे जस् इसके बाद जस्टिस डिवाई चंद्रचूर थे उसके बाद जस्टिस पसोप हुसंग और पांच वे जजज जो थे वो थे जस्टिस अब्दुल नजीर इन पांच जज़ों की खंड पीठ ने इस पर पांच जीरों से एतिहासिक फैसला सुनाया जिसमें जो विबादित जमीन था वह राम जन्मभूमी न्यास बरिशत को सवपा गया है और इसी के साथ उत्तर परदेश सुनिक बख़प बोर्ट को पांच एकर जमीन उत्तर पर अयोध्या मेनी बंदिर जहां है वाँसे हट कर उसको भी पांच एकर जमीन मिलेगा इसमें जो केस ज़र रहते वो पॉर्ट कोन थे तो एक था सिया बख़पोर्ट उत्तर परदेश सुनिक बख़पोर्ट तीसरा था निर्मोही अखारा और चौथा जो था राम जन्मभूमी न्यास बरिशत था अभी तक 14 अन्य लोगों ने भी इस पर 2010 के बाद याची का दायर किया था कि सलीओं में इसका पूरा नाम क्या है यह संतर्वों में इसका बात कर रहे वो और को लोजीकल सर्वें और इंडिया के द्वाढ़ा प्रस्थूत किये गए साथ्ष के आधार पर आया है तो इसकी आपसे पूछा गासक्ता तो इसकी 8 असथापना होती है और इसकी असथापना करते है तो इसकी असथापना करते हैं अब हम आगे बढ़ाते हैं और अब हमारा सफर बढ़ चुता है आज के तीसरे प्रशुन की वह हमारा तीसरे प्रशुन जो है वह खेल से सब्बंदित है और कोश्चर में अंतरास्तिय हौकी महासंध में पंद्रावे पुरुस हौकी विश्वकप के आयोजन के लिए किस देश का चलन किया है तो इसका जबाब होगा भारत को इसकी मिजवानी सौपी गई है भारत 2023 में इसकी मिजवानी करेगा इससे पहले जो जो चौदहवा पुर्णुस हौकी विश्वकप गई था उसकी मिजवानी भारत को सौपी गई थी और उसका आयोजन पूरीज़ा के भुवनेश्वर में किया गया था अब हम चलते हैं आज का हमारा नेक्स्ट कॉस्चन है उसके तरफ हमारा नेक्स्ट कॉस्चन है एतिहा किया गया है तो नौ नवंबर को ही किया गया है नौ नवंबर को ही नरेद्र मोदी के द्वारा गुर्दासपूर में कर्तारपूर गल्यारे की समधित जांक चौकी का पुद्धगाटन किया जाता है अब हमारा अगला कुस्चन जो है वह है हाल ही में निवेशक सीखर सम्मेलन का ऐलोजन कभा किया गया है निवेशकों को आकर्शित करने के लिए इसे सम्मेलन का ऐलोजन किया गया था हिमाचल प्रदेश के सिमला में अगला कुस्चन हमारा इसी से सम्मधित है और अगला कुस्चन है इन्वेशकर हेवन राइजिंग हिमाचल का बिमोचन किस ने किया तो इसका बिमोचन किया है भारत के प्रदार मिंत्री नरेंद्र मोधी जी ने आप अख़वार पढ़ते होंगे तो आपको राष्ट्रीय हरित प्राधिकरन के बारे में देखने को मिलता होगा हाली में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरन में कहा है कि आर्ठिक विकास किसी के जान की कीमत पर नव हो तो एक सब्द यूज किया जाता है NGT, तो NGT का पूरा नाम क्या है, तो NGT का पूरा नाम होता है National Green Tribunal, और इसी का हिंदी नाम है रास्टिय हरित प्राधीकरण, तो NGT का पूरा नाम है National Green Tribunal, इसका जो मुख्याले है, वह नई दिल्ली में इस्तित है, अब हमारा अगला कोशन है, पहली इंटिया इंटर्नेशनल टाइक्वांडो चेंपियंशिप की सुवाद कहा की गई है, पहली बार इंटर्नेशनल टाइक्वांडो चेंपियंशिप की सुवाद की गई है, और इसकी सुवाद की गई है भारत के नई दिल्ली में, किस एस्ट स्टेटियम में इसकी सुरुवात की गई है तास कटोड़ा इसकी सुरुवात की गई है अब हमारा नेक्स क्वेशन इंटरनेट सुतंधता के सबसे अधिक धूर्पयोग में कौन सा देस सिर्ष पर रहा है तो इसका जवाब होगा चीव कहिन सब हम सब अपने दैनिक सीवर में इंटर्नेट की दूरूपयोग विता से गर्शित है और इससे सम्वंतित एक हाली में रिपोर्ट प्रकास में आया है जिस रिपोर्ट के अमुसार इंटर्नेट की स्वतंदता का सबसे ज्यादा दूरूपयोग चील में होता है अब अगला कोश और इसका उध्धार्टन किस ने किया उध्धार्टन करता थे भारत के उप्राश्थपति एम बेकिया नायवू तो दोस्तों यह था आज का हमारा देली करेंटर के बोलेटी आज के इस एपिसोड आज का है एपिसोड खत्म हो उससे पहले बार या दिया है आपसे सबसे पहले अब से प्रिबीयस वीडियो में जो फ्यागता उसका जवाब आपको बता दे आप प्रस्या आईपोर इंगिया सीपोर चाइना और एसपोर श्राउट अफरीका फिर आपसे पूछा गया था ब्रिक्स की अस्थापना कब की गई है तो ब्रिक्स की अस्थापना की गई है जून दोजाथ चोवीश वी में और तीसरा कोशन आप से था खाले यूए की घणतानी कहा है यूए की इसकी राते कहई है और अब आज इसका कोशन आज सब्से पहला कोसटन है आपको बताना है अगई आपसे है भारत के 46 मूख्यन दर्क की समाब तो दो रहा है है दोस्तों अगर आपको को पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक शेर और कमेंट जरूर करें और साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि भी उसे सब्सक्राइब हर छोटी भरी छोटी भरी ख़वरों की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक खुशती रहे साथ ही फिर होगी अगले वीडियो में मुलाकात तब तक धन्यवाद